हेलो गाईज, वेलकम बेक तो आर चैनल आईरवेज स्टडीज डबल ए ट्रीपल सी यूजी काउंसलिंग 2022 की ओफिशल वेबसाइट पर एक नोटिस अप्लोड किया है रिलेटीड टू राउंड फर्स रिपोर्टिंग और जोइनिंग अलोटेट कॉलेज और फ्री एक्जिट रूल्स के बारे में तो इस नोटिस को एक्स्प्लेइन करने वाले हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देखे और चैनल को भी सब्सक्राइब करते जिससे आप लेटेस्ट न्यूज से अपडेट रह सकें तो नोटिस कुछ इस तरीके से है ताट फाइनल रिजल्ट ऑफ रांड वन ऑफ दबल ए रिबल सी अउग कांस्लिंग तो थो टूर्टाइब को अप्लोटेट अब्लूटेड ओबल दबल एटर आपल्ल दूट दूबल दूट जोव दूट इन पांडिबल बिल्ग दूट आ चुका है round 1 का and आपको provisional allotment letter अपना डाउनलोड करके रख लेना है physical reporting आपकी college में 18th of November से लेकर 25th November तक रहेगी and ये 8 days की है तो आप सभी अपना provisional allotment letter डाउनलोड करके रखे and जब आपकी reporting होगी college में तो आपको ये लेकर जाना अपने साथ अब rules की बात करें तो rules for round 1 candidates who have been allotted seats in round 1 and wish to retain the seats are instructed to join the institute within stipulated reporting period तो अगर आपको round 1 में seat allot हो गई है और आपको वो seat retain करके रखनी है तो आपको वहाँ पे physical reporting करनी पड़ेगी college में second candidates who have been allotted seats in round 1 and not wish to retain are instructed to avail free exit no need to join the allotted institute और अगर आप चाते हैं कि आप अपनी seat को retain नहीं करना चाते हैं तो आप free exit कर सकते हैं आपको कोई physical reporting करने की जरुरत नहीं है college में जाकर third candidates who have been allotted seats in round 1 and wish to upgrade the seat in round 2 are instructed to report to the allotted institute physically and submit the willingness for the upgradation at the time of admission और अगर आप चाते हैं कि आप अपनी seat को upgrade करना चाते हैं round 2 के लिए तो आपको physically report करना पड़ेगा college में जाकर and आपको एक willingness देना पड़ेगा upgradation के लिए कि आपको आगे जाकर upgrade करना है round 2 के लिए तो आपका ये जितना भी admission प्रोसेस हो रहा है ये सारा online mode के थू हो रहा है और ये allotment letter आपको online ही मिलेगा अगर आपको offline admission मिलता है तो ये negligible माना जाएगा ऐसे ही latest news के लिए हमारे channel को subscribe करें and telegram channel को भी join करें and video को like, comment, share ज़रूर करें